तो hello guys, welcome to my channel. और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जब आप यूट्यूब पर लॉगिन करते हो और गाइस तब आपके सामने अगर कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाता है, सो गाइस आप जो है इस problem को किस तरह से सॉल्व कर सकते हो। सो गाइस सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये problem होती क्यों है। क्योंकि गाइस जब हम अपनी ईमेल आईडी को डिलीट करते हो तो गाइस उस डिलीट ईमेल आईडी के कारण ये problem ओपन हो जाती है। सो गाइस इसको आप किस तरह सॉल्व कर सकते हो, इसके लिए गाइस सबसे पहले आपको अपने यूट्यूब प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ सर्च बार में यूट्यूब को सर्च करना है। यूट्यूब को सर्च करने के बाद गाइस अगर आपको यूट्यूब में अपडेट आ रहा है सो गाइस सिंपली आपको जो है अपने यूट्यूब को अपडेट कर लेना है। अपडेट करते ही यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट लोगों की जो है problem सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस अब इसके बाद आपको सिंपली अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करना है। फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और गाइस आपको यहाँ पे ऐप्स वाला ऑप्शन दिखेगा। सो गाइस अब आपको यहाँ सिंपली इस ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ऐप्स पे क्लिक करने के बाद गाइस अब आपको यहाँ पे मैनेज ऐप्स, ऐप मैनेजमेंट या अनइंस्टॉल्ड ऐप पे वाला ऑप्शन मिलेगा। सो गाइस इन तीनों में जब आपके फ़ोन में जो भी ऑप्शन है सिंपली आपको उसे ओपन कर लेना है। इतना करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। सो गाइस अब आपको यहाँ सर्च बार में सर्च करना है यूट्यूब। यूट्यूब को सर्च करने के बाद अब सिंपली आपको यूट्यूब को ओपन कर लेना है। इतना करने के बाद गाइस अब आपको सिंपली यहाँ क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक करना है। क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक करने के बाद गाइस तो गाइस जैसे ही आप क्लियर डाटा पे क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ दो ऑप्शन आएंगे। सो गाइस पहले आपको क्लियर कैचा पे क्लिक करना है और गाइस ओके कर देना है। फिर से गाइस आपको जो है यहाँ पे क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक करना है। क्लियर ऑल डाटा पे ओके करने के बाद गाइस आपने जो अपने यूट्यूब में सारी वीडियो डाउनलोड कर रखी थी वो सब डिलीट हो जाएंगी। क्योंकि गाइस कई बार जो है ये एरर इसलिए आता है क्योंकि हम जो है यूट्यूब की बहुत सारी वीडियोस डाउनलोड कर लेते हैं और गाइस जिससे यूट्यूब के इंटरनल का साइज़ बढ़ जाता है। सो गाइस आपको ओके कर लेना है। ओके करने के बाद गाइस अब आपको जो है अपने फ़ोन को रिफ़्रेश करना है पावर बटन पे लॉन्ग प्रेस करके। और गाइस जैसे ही आप अपने फ़ोन को रिफ़्रेश कर लोगे आपकी जो problem है सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके जाना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।